स्वागत है Mubh Media में। मेरा नाम केशव कुमार झा है। मैं इस वक्त नई दिल्ली स्थित लोजपा सांसद पशुपति पारस जी के आवास के जस्ट बाहर हूँ। आप देख सकते हैं रात के एक बज रहे हैं, किस तरह से शांति छाई हुई है। चारों तरफ रोड पे सन्नाटे ही सन्नाटे छाए हुए हैं। लेकिन बिहार की राजनीति में Pashupatinath Paras ने भूचाल ला दिया है। करीब रात के साढ़े ग्यारह बजे खबर आती है कि लोजपा को तोड़ दिया है पशुपति पारस के नेतृत्व में जेडीयू ने। लेकिन हकीकत क्या है, क्या जेडीयू ने तोड़ा है या पशुपति पारस खुद तोड़े हैं लोजपा को? क्योंकि कई दिनों से, कई महीनों से नहीं, कई सालों से कहा जा रहा था कि पशुपति पारस नाराज़ चल रहे हैं chirag paswan से, और लगातार ये नाराज़गी जग जाहिर भी हो रहा था कि जिस तरह से पशुपति पारस कई मीटिंगों में नहीं आते थे और लगातार chirag paswan से नाराज़ चल रहे थे। लेकिन आज अचानक रात साढ़े ग्यारह बजे खबर आती है कि लोजपा को तोड़ दिया है। लोजपा के पांच सांसद Pashupatinath Paras के साथ हो गए हैं और वो आने वाले दिनों में हो सकता है कि जेडीयू में भी शामिल हो सकते हैं। पिछले कुछ दिनों की अगर एक्टिविटी की बात करें तो जेडीयू के जो सीनियर नेता हैं आरसीपी सिंह और ललन सिंह, उन सभी से पशुपति पारसनाथ ने मीटिंग किया है। मीटिंग हुआ है पशुपति पारस का, जिसमें कहा जा रहा है कि ललन सिंह ने कहा है कि आप पांच सांसदों को तोड़कर अपने पाले में लाइए, उसके बाद आपको बिहार में भी प्रतिनिधित्व दिया जाएगा और केंद्र में भी, मोदी सरकार में भी कोई आपको जिम्मेदारी दी जाएगी। लेकिन आज की और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यही है कि रात को एक बज रहे हैं, लेकिन बिहार की राजनीति में भूचाल ला दिया है। chirag paswan को रात भर नींद नहीं आएगा, कई राजनीतिक दल को, कई नेताओं को नींद नहीं आएगा कि अचानक हो क्या गया बिहार की राजनीति में। पशुपति पारस के नेतृत्व में लोजपा के पांच सांसद वीणा देवी, चंदन सिंह, महबूब अली केसर, प्रिंस राज, जो कि chirag paswan के छोटे भाई हैं, वो सभी एकजुट होकर एक सिग्नेचर किया है एक फॉर्म पर। और कहा जा रहा है कि जो सूत्र बता रहे हैं, सूत्रों से जो खबर मिल रही है कि लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी के आवास को भी भेज दिया गया है वो सिग्नेचर वाले लेटर को, जिसमें कहा गया है कि हम सभी Pashupatinath Paras के नेतृत्व वाले लोजपा के प्रतिनिधित्व करेंगे। कुछ लोगों का कहना है कि कल तीन बजे, जो हमारे सूत्र बता रहे हैं कि कल तीन बजे दिल्ली में Pashupatinath Paras के इसी आवास पर प्रेस कॉन्फ्रेंस होंगे। उस Press Conference में स्पष्ट कर दिया जाएगा कि इन लोगों का जो गुट है वो क्या अलग लोजपा बनाएगी या जेडीयू में शामिल हो गए या क्या करने वाले हैं, वो कल ही पता चल पाएगा जब तीन बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा इनके आवाज़ पर, Pashupatinath Paras के आवाज़ पर, तब पता चल पाएगा कि क्या होने वाला है। लेकिन इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यही है कि Pashupatinath Paras के नेतृत्व में लोजपा को तोड़ दिया गया है और ये इस टूट में इस जो सेंधमारी की गई है लोजपा में, इसमें कहा जाए कि ललन सिंह और आरसीपी सिंह की भी महत्वपूर्ण भूमिका है, क्योंकि पिछले दिनों Pashupatinath Paras की पटना में आरसीपी सिंह और दिल्ली में ललन सिंह से मीटिंग हुई है, जिसके बाद आज ये साढ़े ग्यारह बजे अचानक ये खबर निकलती है कि लोजपा में टूट मच गई है। लोजपा के पांच सांसद महबूब अली केसर, चंदन सिंह, वीणा देवी और प्रिंस राज और खुद Pashupatinath Paras लोजपा से यानी कि chirag paswan जो कि लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनकी लोजपा से अलग होकर अपनी नई लोजपा बना रहे हैं। तो एक खबर ये भी आ रही है कि chirag paswan को कहा गया है कि अगर वो पार्टी बचाना चाहते हैं तो Pashupatinath Paras को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जाए लोजपा का, तभी ये टूट बच सकती है। लेकिन इस वक्त की और अभी की सबसे बड़ी खबर यही है, जो सूत्र बता रहे हैं, अभी भी कन्फर्मेशन नहीं आया है कहीं से, जो सूत्र बता रहे हैं उसके हिसाब से कि लोजपा में टूट मच गई है और लोजपा को तोड़ दिया गया है। लेकिन इस वक्त शांति छाया हुआ है पूरी तरह से, यहाँ पर कहीं कोई हलचलें नज़र नहीं आ रही। हालांकि बारह जनपद जो कि chirag paswan के आवास हैं, वहाँ पर कुछ हलचलें देखने को मिल रही है। वहाँ पे लोग, गाड़ियाँ आ रही है, गाड़ियाँ जा रही है, हलचलें अंदर भी मतलब लोग टहल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर पूरी तरह से शांति है, क्योंकि इधर तो सभी को नींद आ रहा होगा लेकिन वहाँ उधर किसी को नींद नहीं आ रहा। तो कल जब तीन बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा यहाँ पर Pashupatinath Paras के आवास पर, कहा जा रहा है कि उसमें सभी पाँच सांसद भी मौजूद रहेंगे और लोजपा पार्टी के जो नेता हैं जो आना चाहते हैं इन लोगों के साथ, वो भी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद रहेंगे, जिसके बाद वो घोषणा किया जाएगा कि आगे की रणनीति क्या है इन लोगों की। फिलहाल अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, साथ ही यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.